पता चल जाएगा भागलपूर का उकाद क्या है कहना मुश्किल है हम तो कल भी आया तो यहाँ पर एक भटका गिर गए भागलपूर इश्मार्ट सिटी या फिर भागलपूर नगर निगम में भोला नात्पूल का चर्चा बड़ी जोर सोर से हर चुनाओं में होता है और इस लोग वादे करते हैं हमेशा लेकिन इसको पूरा नहीं कर पाते हैं वादे करके चले जाते हैं जीत के चले जाते हैं कुर्शी पे बैट जाते हैं लेकिन जनता की मांगें पूरी नहीं कर पाती है रागीरों को इस बोलानात पूल के वज़ा से क्या परिशानी होता है क्योंकि उपर अगर बात करें तो रेल की पट्री है और नीचे से गारियां जाती है फोड़ासा गंजेश्टेट जगा होने के वज़ा से लोगों को परिशानी जहलना पड़ता है लेकिन हर चुनाओं में ये चर्चा होती है लेकिन नेता इस वादे को पूरा नहीं कर पाते हैं पूरे दिन मतलभ कहिए कभी तो ऐसा होता है पूरे दिन जाम रहता है और साम में जो वरकिंग आवर है जो स्कूल टाइम में लोगों का उस टाइम पर तो जाम एकडम नेससरी होना है तो इसका क्यों सॉलीशन अभी तक निकलने में देखते हैं कि वादे करते हैं बोलानाथ पूल का फ्लाइओवर बन जाएगा लेकिन आज तेक नहीं बन पाया क्या इस बार नगर निगम की चुनाओं में ऐसा लगता है कुछ हो पाएगा हम तो यहीं सुन रहे हैं बस वादे ही कर रहे हैं उमीद है कि आप इस बार कुछ अच्छा हो बाकी देखिए मेरे कवरेज आपके कवरेज से या फिर हम जैसे आम लोगों के बोलने से कुछ अच्छा हो जाए तो और क्या हो सकता है बहुत सारे लोग हैं मतलब इदर रहने वाले सारे लोग जो कि प्रॉब्लम फेस कर रहा है और काफी स्थाइम से लंबे ताइम से प्रॉब्लम फेस कर रहा है कि जल्दी कुछ ना कुछ इसका निराकरन निकाला जाएगा से जादा दक्षनी शेतर में Rहने वाले लोग को अब ढगता हूं लगता होगा était उतनी पर संभी गंटा एक धूने घंटा आपको जाम में पहले दूप में पसीना बाना होगा फिर आप अपने जेगा पे पहुंच सकते हैं इसमें आपका हाइब प्रेसर बरा रहेगा अधुकार में जाने के साथ आपने स्टाप को गली आ रहे हैं तो रास्तें कोई मिल गया उसको गाली दे रहे हैं यह मजमिजाज हो गिया है लोगों का लोग को आने जाने में क्या परेशानी होता है आने जाने परेशानी यह होता है कि सबसे बड़ी आपको क्या लगता है नेता अगर अभी वादा करके चल जाएगा जीत जाएगा तो वो बना देंगे अभी तक तो 95% नहीं उमीद लगता है जो कि अभी तक होते आ रहा है क्योंकि सदन में भी जो है गर्म जोसी के साथ लोग मुद्दा नहीं उठा पाते हैं वह से के वैसा लीडर नहीं मिल पा रहा है भागलपूर को इस मुद्दे पर जब से चुनाव जीते हैं तो मतलब उनका कोई भी कारे नहीं दिख रहा है हए सब सबस्टे से निजात मिले हवाई अड़ार भगल में देव घर में चालू हो गया है आरपोट यहाँ भी होना चाहिए जैसे हम लोग को असानी से कहीं पहुंच सके अच्छा आप डेली इस रास्ते से जाते हैं बिल्कुल परिसानी का सामना करना पड़ता है और इन नोग बोलते हैं कि शमदान करवा देंगे बढ़ कोई काम नहीं होता है और पर्शानी हम लोगों को काफी होती है अभी जाम लगावा है पूल में अगलपूर के दक्षिनी छेत्र का यह सबसे बड़ा जो है समस्या है जैसे हलकी सी भी बारिसों सहर में कहीं भी यहां बाड़ा जाता है और उसके बीच से गुजरना पड़ता है हर बार बड़े-बड़े नेता मंत्री मुक्यमंत्री मौद आते हैं और हम लोगों क स्वासन देते हैं कि इस वार फ्लाइओवर बनेगा लेकिन कभी भी इसका फ्लाइओवर नहीं बनता है नगर निगम पानी निकालने के लिए भी एक मशीन लगा के रखी हुई है जो तभी आती है जब बर्षात का मोसम होता है बाकी समय वो चलती नहीं है उसमें भी मशीन स्वासन का कोई द्यान नहीं है वहागलपूर समार्ट सीटी बन चुका है कहीं नहीं दिख रही हैं नाम का स्मार्ट सीटी बदोबर जालर दिख जाएंगे और कुछ नहीं दिखने वाला है बोड दिख जाएंगे अब कुछ दिर बात चुना होगा क्या नगर निगम में बोलानाक पूल का फ्लाइओबर का चरचा रहेगा चरचा रहेगा मुद्दा रहेगा वोट इसी पे लिया जाएगा लेकिन पूरा तो हमारी बैटरी वाली गाड़ी है इधर से जा नहीं पाएगी जाम पूरा है अगर गाड़ी बीच में रुग गया तो फिर आप उसी में गंगा सनान कर लेंगे चोटी गंगा ही यह तो यह हाल है सर काली गंगा कहा जा सकते हैं बिल्कुल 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 वह एक फ नगर नियम की चुनाओं में भुलानाथ पूल के फ्लाय ओवर का चर्चा रहेगा रहेगा अब लोग इसी मुद्धी पर वोट करेंगे आपको क्या लग्षा है फ्लाय ओवर बनेगा हाँ बनेगा बनेगा अस्वासन नेता देता है लेकिन बनाता है कहां अभी तक अभी लिए यहां पानी परता है जो पानी हो जाता है पानी करना परता सब धिन ढ रहता है नेता व१ा आज तक नहीं हो पहा है स्के ₹ज और आप्सानी लेकिन इस पर तो आइस पर बहूंतह। बिदायक जी से हम लोग चर्चा किये थे इस पर काम बहुत तेजी से चल रहा है अच्छा आप विदायक कैसे लिए बोल रहे हैं और सांसा नुसा तो यह सबसे भी चर्चा होता या फिर मत पुछे सांसा तो लुक तो हो गया जहाँ भागलपुर में सांसा धी है ही नहीं जो यहां पृड़ लेताय कि कोई नहीं सब्सक्राइख नहीं नहीं तो रहते हैं इसके मेरे समझाय कोई भी नहीं नेता सब्सक्राइब कर शूचित ईश्रे अजर्चा कमार फिर मेरे वह सब कभी चूबीचिन क propre यहाँ का लोकल जो अपने प्रंदी सभीत करते हैं मैं भांगल भी नहूंड कर रहा हूं अब ना किसी का वजूद नहीं है तो उसको कोई देता है तो यहां कर लोग यह हम ही है यहां के कार्यकरता उसके पीचे हैं लेकिन वो तुसे अपने लिए लिए कुछ नहीं है जमीनी हकिकात कुछ नहीं है जोफय लोग है उनके पास पावर नहीं हैं जो अच्छे है जिसके पावैर उनके पास टाइम नहीं है देल सब्सक्तिता बशालं सब्सक्राइद बर्षा हो दो पानी तो जाता है कंभ आ और आपनों क्या करते इस रोड के करण हम no कि दया है यहां का सादन बन in in on I a और आपनों क्या कह सकते हैं इस राष्ते से था में बहुत परिसान है हमेंसा बराबर का रूड जाम होता है जी बिल्कुल सही बात है कि नेताओं की जैसे पहले काणी होता था इरादा और वादा दोनों बदल जाता है वैसे ही नेता जब कुर्शी पे बैठते हैं तो वादा और इरादा दोनों बदल जाता है जनता कैसे जी रहे हैं कैसे रा पे चल रहे हैं उसको देखने की जरुरत नहीं है लेकिन आए दिन जब वर्सात होती है तो वर्सात के समय में नगर निगम के तरफ से जब इसमें बा सकता है हर बार इस परिसानी को जलना पड़ता है भागलपूर के वासियों को और यहां पर समस्या यह लगातार जारी है समस्या को हर एक नेता वादा करते हैं लेकिन वह पूरा नहीं कर पाते हैं जीत के जाने के बाद वह कुर्शी पर बैठते हैं तो जनता के वादे को भ तो आप क्या बोलेंगे अइसा गिरें हैं क्या बोलें तो सुबह सुबह संदीज कंपोन जाते हैं अपना मॉर्लिंग वाग के लिए सुबह में भी दिक्क्त होता है और इस तो अटे हैं तो संडे है तो आए तो ठोड़ा भीड का मैं यहां पे नहीं तो दो घंटा यहां पर यहीं पे खड़ा रहना पड़ता है उसके बाद दोकान जाते हैं अब इसको जरूरा है तो आपके घोड़ लेंगे जब जरूरत कवाइट मोदी आप लोग तो डेली इस राख से जाते आते हैं आए दिन जाम की समस्या लगी रहती है क्या इस जाम की समस्या से निक्तहरा मिल पाएगा से यहां इस जनम में नहीं मिल पाएगा इस जनम में मिल पाएगा क्योंकि यहां बहुत ज्यादा ओछी राजनीति भागलपुर में शुरू से रहा है और अब तो इस्थिति यह हो गई है कि हम लोगों के आज़त हो गया है पानियों में गुजरना गंदे नालों के बीचों से जाना यह आज़त ह हो गई है पुरे भागलपुर वाशियों के लिए खास करके तक्षेनी छेत्र के लिए और इसका समाधान हमको नहीं दिखराए कि यहां के बरे-बरे राजनेता हैं चाहे वह अजित सर्मा हो या सानवाज हुसान हो या आपका आश्वनी चौवे हो इतने बरे-बरे नेटा है अच्छा करमें इस नुक्सान अम देना को रहा है इस बार नगरनीगम के चुनाव में干े यह चर्चा चले गांगम के चुनाव से नहीं देना हैन से कि बोट नहीं देना होगा ढई है और हम लोग उनको वोट देंगे, बोट से को लिना देना है नहीं, बोट मिलेगा फिर वही कहानी हो जाएगा, होना जाना कुछ नहीं है बोलाना टपुल का, यह जिस हाल में था, उस हाल में आने वाले 15 वर्सों तक रहेगा अच्छा आइसा अगर कोई नेता वादा करता है कि हम अगर जीत के जाएंगे तो इसको पूरा कर देंगे, फ्लाइ ओबर बना देंगे, क्या वो सही साबित होगा या जूट साबित हो वो अगर लिखित में देने के लिए तयार हो जाएं, उनके चरनों को दो करके पिने के ल आकरन होता है, तो उनके चरन को दो करके पिया जाएगा, प्रफात मोदी, रेडिमेड कर्मेंट का मारा काम है, बस अपना घर है, यही रास्ता है हमारा, इसी के तवारा हमें के जाना है, नाली दिन बर जेखते रहते हैं, अभी हलका सा बारिस होगा, घुटने बर पानी ज पिकल्पिक वरास्ता वे उल्टा पूल है, तो कि हमें साथ जाम मिलेगा आपको, अगर आपको स्टेशन जाना है, तो 20 मिनट का समय चाहिए, यहां पर से कम से कम आजा घंटा लग जागा आपको स्टेशन चौक पर पहुंचने में, और अगर को बहु ज़्यादा मेर्जि होस्पिटल जाना हो माया गन या पिर भरारी तो आपको कम से कम सी घंटा का समय चाहिए, वहां तक पहुंचने के लिए, जब तक मैं यहां जो रोगी आजे घंटे में मरने वाला वह तो मर जागा रास्ते में, यहां की समस्या से तो रहत जब तक इसके जो है, क्या कहते है अब यहां के परसासनिक लोगों से इसके बारे में सवाल कीजिए, परसासन थोड़ी सहयो करेगा, आप जिसको वोट देते हैं, वो बनवाएंगे. अब देखिए वादा तो सभी लोग कर रहे हैं लेकिन बन कहां रहा है बन तो नहीं रहा है किसी भी समय जाम हो जाता है अच्छा आप लोग को मार्केट जाने में कितना टाइम लगता है अगर बाइक से निकलते हैं जाम लगी है तो मार्केट जाने में यदि जाम लगा हुआ है तो कभी 45 मिनट कभी एक घंटा कभी लग जाता है अंदर जाने हैं मात्र पांच सो मीटर की दूरी तैय करने में एक घंटा तक का टाइम लग जाता है और ज्यादा तर ऐसा ही होता है जो कि अगर फ्लाय ओबर बन जाए तो मात्र पांचनेट में आप मार्केट जा सकते हैं अ झारांच सो